मध्य प्रदेश चुनाव से पहले कांग्रेस और samajwadi party के बीच सीट शेयरिंग को लेकर शुरू हुई तल्खी को आए दिन दोनों ही तरफ से की जा रही सियासी बयानबाजी और भी धार देने का काम कर रही है। एक तरफ samajwadi party के मुखिया अखिलेश यादव एमपी चुनाव में एक भी सीट न दिए जाने के बाद से कांग्रेस से खफा हैं और कांग्रेस पर बीजेपी की बी पार्टी होने का आरोप लगाते आ रहे हैं, तो वहीं यूपी के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय और मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता कमलनाथ की ओर से किए गए तीखे पलटवार भी विपक्षी गठबंधन में बन रही खाई को और गहरा करने का काम कर रहे हैं। हालांकि इन्हीं सब के बीच अब यूपी की सियासत में एक और बड़ा बवाल खड़ा होता नजर आ रहा है और इस बार सपा नेता आजम खान को लेकर उत्तर प्रदेश की सियासत गर्मा गई है। दरअसल कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय के आज आजम खान से मिलने के लिए Sitapur Jail जाने की घोषणा के बाद यूपी का सियासी पारा चढ़ गया। वहीं इससे पहले आजम खान से मुलाकात को लेकर कांग्रेस नेता अजय राय ने कहा कि हम इंसानियत, मानवता जो सबसे बड़ी चीज है, उसके नाते आजम खान से मिलने आए हैं। जिस तरह से बीजेपी सरकार आजम खान और उनके परिवार को प्रताड़ित कर रही है, निश्चित रूप से दुख की इस घड़ी में कांग्रेस पार्टी उनके साथ खड़ी हुई है।
देखिए, हमारा अपना काम है, अपनी सोच है। मैं अपनी सोच अपने उससे आया हूं कि आज कोई व्यक्ति दुख में है, कष्ट में, इसके पहले भी आपने देखा होगा, चाहे वो ओम्भा सोनभद्र की घटना हो, चाहे उन्नाव की घटना हो, चाहे लखीमपुर खीरी की घटना हो, चाहे वो हाथरस की घटना हो, हर जगह हमारे कांग्रेस के नेता प्रियंका जी, राहुल जी हर जगह खड़े रहे। तो निश्चित तौर से हम लोग कांग्रेस के सिपाही हैं। आजम खान साहब के ऊपर लगातार अत्याचार अन्याय हो रहा है, उनके पूरे परिवार को इस सरकार ने प्रताड़ित करके रखा हुआ है, उनकी वाइफ को बंद कर रखा है रामपुर में, उनके बच्चे को हरदोई में बंद कर रखा है, इनको सीतापुर में। हम लोग उनसे मिलने आए हैं और निश्चित तौर से अपनी पूरी कांग्रेस पार्टी की जो ताकत क्षमता है वो उनके साथ खड़ी है और ये हम उनको आज यहाँ पे संबल प्रदान करने, ताकत प्रदान।
हालांकि सीतापुर जिला कारागार में बंद samajwadi party के राष्ट्रीय महासचिव आजम खान ने कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अजय राय से मिलने से इनकार कर दिया। आजम खान ने पखवाड़े में होने वाली दो मुलाकातों में परिवारजन और पैरोकारों से मिलने की बात कही है। वहीं आजम खान से मुलाकात न होने पर अजय राय ने यूपी सरकार और प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि हमने जेल के लिए आवश्यक सभी औपचारिकताएं पूरी कर ली थी। हमने कल जेल मैनुअल के मुताबिक आवेदन भी भेजा था और अपने कार्यालय से एक मेल भी भेजा था। उन सब के बाद आज हम यहाँ आए हैं। जेल प्रशासन ने हमें बताया कि हम आजम खान से नहीं मिल सकते, ये राज्य सरकार के दबाव में हमें उनसे मिलने नहीं दे रहे हैं।
लोगों ने जो जेल की औपचारिकता थी उसकी पूरी चीजें करा दी गई थी, सारी चीजें करा रखी थी। कल हम लोगों ने एप्लीकेशन भी भेज दिया था जेल मैनुअल के अनुसार और वहां से अपने यहाँ से कार्यालय से मेल भी करा दिया था और सब औपचारिकता पूर्ण करने के बाद हम लोग आज यहाँ आए। यहाँ पे जेल प्रशासन ने कहा कि आपकी मुलाकात नहीं हो पाएगी। आप ये समझिए कि हम सब लोग ने जब सारी कार्रवाई करके हम लोग आए, ये जानबूझकर प्रदेश सरकार के दबाव में ये जेल प्रशासन हम लोगों को आजम खान साहब से मिलने नहीं दे रहा है, उनको प्रताड़ना की कार्रवाई कर रहे हैं, उनको प्रताड़ित कर रहे हैं।
गौरतलब है कि samajwadi party और कांग्रेस में इससे पहले मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में सीट नहीं मिलने पर भी तीखी बयानबाजी देखने को मिली थी। ये विवाद जैसे तैसे नरम पड़ा ही था कि अब आजम खान को लेकर दोनों पार्टियां आमने सामने आ गई हैं। इससे पहले सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने भी कहा था कि आजम खान से मिलने सबको जाना चाहिए, लेकिन कांग्रेस के नेता उस वक्त कहाँ थे जब उन्हें फंसाया जा रहा था, तब तो कांग्रेस के नेता भी उन्हें फंसाने में लगे हुए थे। बताते चले कि रामपुर की कोर्ट ने दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में सपा नेता और पूर्व मंत्री आजम खान को दोषी करार देते हुए 7 साल की कैद की सजा सुनाई है। इस मामले में उनकी पत्नी तंजीन फातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम को भी 7-7 साल की सजा सुनाई गई है। आजम खान की गिरफ्तारी के बाद से ही सियासी बयानबाजी तेज होती जा रही है। ऐसे में अब कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष का आजम खान से मिलने जाना यूपी की सियासी फिजाओं को क्या नया रुख देता है और इस कोशिश का सपा और कांग्रेस के बीच छिड़ी अनबन पर क्या असर पड़ता है, देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल इस पूरी खबर के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी बड़ी और अहम खबरों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाएं ताकि चैनल से जुड़ी किसी भी लेटेस्ट अपडेट से आप कहीं चूक ना जाएं।